तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा Class 10 Geography NCERT और यहाँ पे आपका चैप्टर नंबर 6 है Manufacturing Industries. इसका पार्ट 2 है ये वीडियो का। पार्ट 1 के अंदर हमने बहुत सारी चीज़ें जानी थी और एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज के बारे में हमने बेसिकली सीखा था। अब यहाँ पे जो दूसरा पॉइंट आ रही, दूसरी टाइप की इंडस्ट्रीज है, वो है मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज। आज हम इसको डिटेल के साथ में कवर करेंगे। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Class. और हाँ, आपको अगर इसके नोट्स चाहिए इस चैप्टर के तो डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर लेना। डिस्क्रिप्शन में आपको इस चैप्टर के नोट्स भी मिल जाएंगे। इसके अलावा जितनी बाकी वीडियोस हैं इस बुक से रिलेटेड वो सारी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है। चलो अभी समझते हैं मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज। देखो, हमने एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज में पढ़ा था कि जो इंडस्ट्रीज एग्रीकल्चर का रॉ मटेरियल यूज करती है उनको हम बोलते हैं एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज। वैसे ही सेम पैटर्न पे अगर देखोगे मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज, यानी कि जो रॉ मटेरियल है वो यहाँ से मिलेगा मिनरल्स, यानी कि जो रॉ मटेरियल है वो क्या होंगे हमारे ओर्स, मिनरल्स, ये ठीक है ना, ये सारी चीजें में से हमें मेटल्स निकालनी पड़ेंगी। चलो देखते हैं कुछ चीजें, कुछ एग्जाम्पल्स। तो पहला पॉइंट, पहली इंडस्ट्री आ रही है वो है आयरन और स्टील की इंडस्ट्री। अब बात ऐसी है कि आयरन और स्टील दोनों चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं। Iron backbone of the industrial development, इसके नाम से इसको जाना जाता है। क्या जाना जाता है, किस नाम से? बैकबोन ऑफ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, यानी कि जो तरक्की है इंडस्ट्रीज की वो आयरन के बिना नहीं हो सकती। कोई भी फैक्ट्री लगा रहे हो आप, इंडस्ट्रियल सेटअप कर रहे हो, तो आपको आयरन की नीड पड़ेगी, बिना आयरन के आप फैक्ट्री को सेटअप नहीं कर पाओगे, ठीक है। वैसे ही बात आती है स्टील की, तो स्टील भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी जगहों पे इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। और फर्क बस इतना है, स्टील जो है आयरन से ज़्यादा मजबूत होती है और एंटी रस्टिंग होती है, इसको जंग नहीं लगता, ठीक है। ये थोड़े से प्लस पॉइंट मिल जाते हैं, मजबूती ज़्यादा होती है, जहाँ पे ज़्यादा पावरफुल जो चीज़ें बनानी होती है वहाँ पे स्टील का इस्तेमाल किया जाता है। अब दोनों को जानते हैं तो यहाँ पे बता रखा है कि आयरन ओर में कुकिंग, कोकिंग कोल, लाइमस्टोन, ये सारी चीज़ें रिक्वायर होती है स्टील को बनाने के लिए। मतलब लोहा तो चाहिए, स्टील ऐसा नहीं होता कि कुछ और मेटल है, नहीं, स्टील जो है लोहे से कुछ चीज़ें और मिला के एक्स्ट्रा चीज़ें और स्टील का, स्टील को बनाया जाता है, स्टील का निर्माण किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको मेन मेन चीज़ें इन्होंने बता रखी है, आयरन, उसके साथ में को, कोल चाहिए, कोयला, ठीक है, लाइमस्टोन और थोड़ी सी अमाउंट में मैग्नीशियम हमें चाहिए होता है, जो कि इन्होंने प्रोपोर्शन देखा है 4 2 1 का, ठीक है।
अब यहाँ पे स्टील से क्या बनता है? Steel is needed to manufacture a variety of engineering goods. छोटे मोटे पुर्जे बनाने होते हैं वो स्टील से बनते हैं। क्यों? क्योंकि देखो कुछ चीजें ऐसी होती है जहां पे अगर रस्ट लग गया तो वो चीज काम करना बंद कर देगी, तो वो मेनली स्टील से ही बनती है आपकी, ठीक है। Construction material, medical, defence, scientific equipment, telephonic and variety of consumer goods, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपकी नॉर्मली स्टील से देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पे प्रोसेस बता रखा है स्टील के मैन्युफैक्चरिंग का कि सबसे पहले रॉ मटेरियल लाया जाता है, उसको एक ब्लास्ट फर्नेस यानी कि भट्टी में डाला जाता है, गर्म भट्टी में, ठीक है। उसको मतलब लोहा आया है जो उसको पिघलाया जाएगा, उसके बाद में उससे पिग आयरन निकलता है और फिर जो है स्टील मेकिंग की प्रक्रिया शुरू होती है। उसमें से इम्प्योरिटीज हटा दी जाती है और जो ऐड करना है वो ऐड कर दिया जाता है और फिर जो है उस मेटल को, स्टील जो बनी है उसको शेप दिया जाता है कि कैसी चाहिए, पाइपें बनानी है, चद्दर बनानी है उसकी, ठीक है। वो सारी चीज़ें बाद में देखी जाती है। और यहाँ पे एक चीज़ बता रखी है कि जो इंडिया है वो स्टील के प्रोडक्शन में काफ़ी उन्नत है, बहुत मतलब ज़्यादा स्टील का प्रोडक्शन होता है, लेकिन यहाँ पे बिकती नहीं है स्टील। और सिंपल सा रीजन क्या है स्टील क्यों नहीं बिकती है? क्योंकि बहुत महंगी है भाई, कौन लेगा इतनी महंगी। देखो सिंपल अगर बेसिकली हमारा एरिया, अपने एरिया की बात करूं मैं, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लगभग लगभग 47 से 50 के आसपास का हमें आयरन मिल जाता है, अच्छा आयरन, ठीक है। जो भी मतलब शेप चाहिए होती है आयरन की वो मिल जाएगी हमें सैंतालीस से पचास रुपए में, जबकि जो स्टील है वो दो सौ रुपये से लेके ढाई सौ रुपये तक पड़ जाती है। तो अब आप ये देखो कि नॉर्मल जो पीपल है वो किसको प्रेफर करेंगे। देखो आयरन और स्टील में ज़्यादा फर्क नहीं होता, बस रस्टिंग का फर्क होता है, उसके अलावा थोड़ी सी पावर ज़्यादा होती है। लेकिन ज़्यादातर यूज किसको करेंगे, प्रेफर किसको करेंगे, आयरन को, क्योंकि आयरन बहुत ज़्यादा गैप है ना, सस्ता पड़ता है, तो इस वजह से आयरन का ज़्यादा यूज किया जाता है। और स्टील का यूज कम होने की वजह से भारत में से स्टील को एक्सपोर्ट किया जाता है दूसरे देशों में, और भारत वालों को जरूरत ही नहीं भाई साहब, कुछ अलग ही सीन चल रहा है। और बताते हैं कि शुरुआत में जब भारत आज़ाद हुआ था उस समय भारत और चीन, ठीक है ना, चीन अब ज़्यादा बनाता है स्टील भारत के कंपेयर में, बराबर सी बनाते थे 1950 में, लेकिन अब जो है बहुत बड़ा गैप आ चुका है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, इनका मूड था, इनको नहीं बनानी थी। और इनके जो प्लांट है, मेन मेन प्लांट्स आपको बताता हूँ। तो आप पहले तो मैप देखो, मैप के अंदर आपको कुछ दिखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा ये जो है मैप में तो देखो वीडियो यार स्क्रीन के ऊपर डिपेंड करता है, छोटा साइज आपके फ़ोन का या बड़ा लैपटॉप में देख रहे हो, कहाँ पे देख रहे हो वो मैटर करता है। बट अगर समझ में नहीं आ रहा, मैप में कुछ दिखाई नहीं दिया आपको, तो एक काम करो, बुक खोलो और बुक में भी देख सकते हो। यहाँ पे देखो दो याद रख लेना इसमें से, बोकारो और भिलाई, ठीक है। ये दो जो है स्टील, भिलाई वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, मार्क लगाने आते हैं ना मैप के, तो उसमें भिलाई वाला कई बार आया हुआ है, तो भिलाई वाले को अच्छे से याद कर लेना, जो कि आपका मध्य प्रदेश के जस्ट साइड में स्टेट में पड़ता है, जो कि छत्तीसगढ़ है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में आपका भिलाई पड़ता है। और अब जो है यहाँ पे एक आती है सेल, इसी के अंदर है, ठीक है, आयरन और स्टील वाले में से आती है एक सेल। ये शॉर्ट फॉर्म है SAIL, steel authority of India limited, ठीक है। क्या नाम है? Steel authority of India limited. अब नाम से जैसे पता लग रहा है कि स्टील, तो स्टील सेल मतलब स्टील से रिलेटेड सीन है इनका। और वैसे ही है टिस्को, क्या नाम है एक और है इसका, क्या नाम है? टिस्को। टिस्को। देखो फर्क क्या है, सेल जो है steel authority of India limited है और यहाँ पे टिस्को जो है ना टाटा का ही है, मतलब प्राइवेट कंपनी है ये, ठीक है। और ये टिस्को टाटा स्टील के नाम से इसको नॉर्मली जाना जाता है, जो कि बहुत फेमस है इंडिया के अंदर टिस्को, ठीक है ना। सेल को पता नहीं जानते होंगे नहीं, लेकिन टाटा स्टील आपने पढ़ी होगी, बहुत सारी बुक्स में आती है, मोस्टली बड़ा नाम है टाटा स्टील का, ठीक है। अब जो है आगे चलते हैं, तो आगे हमें क्या बताया जाता है, we are not performing our full potential. हम जो है स्टील को क्रिएशन करने में, बनाने में अपना पूरा पोटेंशियल नहीं दे रहे हैं। तो इसका रीजन क्या है, एक तो हाई कॉस्ट, मैंने बताया ना कितना गैप है यहाँ पे, तो इतनी हाई कॉस्ट कौन एफर्ट कर पाएगा। High cost and limited availability of coal, जो कोकिंग कोल होता है जिसमें को मिलाया जाता है लोहे में स्टील बनाने के लिए, वो कम है, हमारे पास है ही नहीं, हमें बाहर से मंगाना पड़ता है वो कोल जो चाहिए हमें। उसके अलावा लोअर प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर, अब लेबर जो है वो अच्छे से काम नहीं कर पाती, मशीनें नहीं है हमारे पास इतनी हाईटेक कि मशीनें अपने आप काम कर लेंगी। उसके अलावा इरेगुलर सप्लाई ऑफ एनर्जी, भाई साहब बिजली की तो पूछो ही मत, आती नहीं है। और ये बिजली चाहिए, स्टील बनानी है, भट्टी चलानी है, फर्नेस, हर जगह पावर चाहिए और पावर का अच्छा सोर्स नहीं है हमारे पास। उसके अलावा पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर, जो टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूँ वो खराब है। इसी वजह से हमारे पास स्टील इतना सारा होते हुए, मतलब स्टील के जो सोर्सेज है वो सा, इतने सारे होते हुए भी हम स्टील का प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हैं और हम यूज तो कर ही नहीं रहे क्योंकि महंगी है यार, कौन खरीदेगा इतनी महंगी को। चलो बाय द वे अगले पॉइंट पे आते हैं हम, छोड़ो इस चीज को। एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग, एल्यूमिनियम, अब एल्यूमिनियम की बात करें, एल्यूमिनियम का पता होगा, एल्यूमिनियम से बहुत सारे तार बनते हैं। उसके अलावा मेन अगर देखोगे आपके जो एयरक्राफ्ट होते हैं, आपके नहीं होते हैं, सरकार के होते हैं वो, हमारे हमारी पहुंच से परे हैं वो, लेकिन हाँ एयरक्राफ्ट होते हैं, प्लेन्स जो जहाज वगैरह बनते हैं वो मेनली क्या बोल रहा हूँ मैं, एल्यूमिनियम से बनते हैं, क्योंकि एल्यूमिनियम एक तो हल्का ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा हल्का होता है, और इसके अंदर कुछ एक मेटल्स मिला के, हल्की फुल्की मात्रा में मिला के, और इसको बहुत ज़्यादा मजबूत बनाया जा सकता है, स्टील की टक्कर का बनाया जा सकता है एल्यूमिनियम को, और हल्का भी रहेगा, अच्छी बात है। तो इस वजह से स्टील जो एल्यूमिनियम है उसका यूज किया जाता है, और ये सस्ती भी पड़ती है, स्टील से थोड़ी सी सस्ती होती है, ये लगा लो डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के आसपास ये हमें पड़ जाती है एल्यूमिनियम, ठीक है। वो डिपेंड करता है क्या शेप साइज हम इसका ले रहे हैं। अब जो यहाँ पे बता रखा है, जो it has earned popularity as a substitute of steel, copper, lead, zinc in a number of industries. यानी कि ये जो चीज़ें मैंने बताई हैं, स्टील, कॉपर, लेड, जिंक, उनकी जगह पे ज़्यादातर एल्यूमिनियम का इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पे भारत में जो है एल्यूमिनियम के आठ स्मेल्टिंग पॉइंट है। हमें जो है अब यार एल्यूमिनियम देखो हमने जाना ना, स्टील कहाँ कैसे बनती है, लोहे से बनती है। लोहा जो है आयरन, आयरन ओर से मिलता है, लेकिन जो एल्यूमिनियम है वो हमें बॉक्साइट से मिलती है। याद रखना, पूछा जाता है बहुत बार, कहाँ से मिलती है, बॉक्साइट से मिलती है। एल्यूमिनियम कहाँ से निकलती है, बॉक्साइट से, पत्थर होता है ये, ठीक है। There are eight aluminium smelting plants in country located in Odisha, ठीक है, उड़ीसा के अंदर है नालको बा, ये कैसा नाम है, नालको बालको, वाह चलो कोई बात नहीं, नालको और बालको ये जगह है कोई। उसके अलावा वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, Kerala, Chhattisgarh, Tamil Nadu, Maharashtra। India produce over sixty hundred million tons of aluminium in 2004। मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था, बुक का डाटा घाटे में चल रहा है, 2005 की बुक है और अब तक यार आप पढ़ रहे हो 20 आ चुका है, पता नहीं कितनी ज्यादा प्लांट लग गए होंगे अब तक तो इसके। तो डाटा पे ज्यादा थोड़ा सा कम भरोसा करना, आप अगर चाहो तो सर्च कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी है। बुक आंसर लिखने तो इसी को चिपका देना, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे बता रखा है बॉक्साइट जिसमें से निकलता है, bauxite is a raw material used in smelters, जो पिघलाते हैं वहां पे इसका बॉक्साइट में से निकलती है। It is very bulky dark reddish coloured rock, लाल से रंग की भारी भरकम चट्टान होती है जिसमें से हमें एल्यूमिनियम मिलता है। और यहाँ पे एक स्टैट्स के हिसाब से मतलब एवरेजली बताएं तो चार से छह टन अगर आपके पास में बॉक्साइट है, क्या है, बॉक्साइट है, उसमें से आपको कुल मिला के एक टन, चार छह में से एक टन एल्यूमिनियम आपको मिलेगी। बहुत कम मिलती है ना, हाँ, कचरा बहुत ज्यादा भरा हुआ है इसमें। चलो आगे चलते हैं। अब बारी आती है, देखो इंडस्ट्रीज हो गई मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री, अब यहाँ पे बात आती है केमिकल इंडस्ट्रीज की। किसकी बात आती है, केमिकल। केमिकल वही केमिकल जो खेतों में इस्तेमाल करते हो आप लोग, दवाइयां बनती हैं, खाने पीने की दवाइयां भी बनती है, केमिकल इंडस्ट्रीज। उसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें बनती है जिसका आपको नहीं पता, चलो हम बता देंगे क्या लिख दिया मैंने, ठीक है ना स्पेलिंग। चलो अब केमिकल इंडस्ट्री जिसके बारे में बात करते हैं, ये जो है हमारी जीडीपी में तीन परसेंट का योगदान देती है अपना 2005 के हिसाब से। It is a third largest in Asia and occupies twenty fifth twentieth place in the world in terms of size. दुनिया में बीसवें नंबर पे और जो है एशिया के अंदर तीसरे नंबर पे भारत केमिकल इंडस्ट्रीज में आता है। Fast growth has been recorded in both organic और इनऑर्गेनिक सेक्टर। आपने केमिस्ट्री पढ़ी होगी, टेंथ में आ गए हो, हाँ पता होगा इतना ऑर्गेनिक चीज़ें क्या होती है, इनऑर्गेनिक चीज़ें क्या होती है। तो भारत जो है दोनों चीज़ों में अपनी तरक्की कर रहा है, इनऑर्गेनिक में भी, इनऑर्गेनिक केमिकल्स में, ऑर्गेनिक केमिकल्स में। ऑर्गेनिक केमिकल्स से जो है ज़्यादातर फर्टिलाइजर्स वगैरह बनते हैं, जबकि इनऑर्गेनिक से हमारी डाई वगैरह बनती है, जो मतलब केमिकल्स कुछ और भी अलग चीज़ें बनती हैं। चलो बताता हूँ मैं आपको। सल्फ्यूरिक एसिड जो synthetic fibre, fertiliser, plastic, adhesive paint, dye, stuff ऐसी चीज़ें बनाने में इस्तेमाल होता है। उसके अलावा यहाँ पे बता रखा है सोडा एश, नाइट्रिक एसिड, ये जो है आपका glass, soap, detergent, paper, caustic soda, ये बहुत सारे अलग अलग पर्पस में यूज होते हैं। केमिकल्स है ये बेसिकली। केमिकल्स केमिस्ट्री वाले समझ जाएंगे, जिनको जिन्होंने केमिस्ट्री को थोड़ा बहुत नॉलेज है उनको पता लग जाएगा केमिकल इंडस्ट्रीज में क्या क्या बनता है। जो केमिकल्स हैं वो बनते हैं और उनसे जो सामान है वो बनाए जाते हैं। अब चलते हैं आगे, और आगे आती है फर्टिलाइजर इंडस्ट्री। देखो केमिकल की ही एक ब्रांच मान सकते हो आप इसको, फर्टी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री, ठीक है। और ये फर्टिलाइजर इंडस्ट्री जो आप खेतों में दवाइयाँ छिड़कते हो, फर्टिलाइजर्स, ठीक है, पेस्टिसाइड्स जैसे यूरिया, डीएपी, ठीक है, वो क्या होते हैं, वो आपकी पैदावार, आपकी जो ग्रोथ है क्रॉप की, उसको इंक्रीज करने में मदद करते हैं और वो बनते हैं इसी से, केमिकल मतलब फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज में बनाए जाते हैं। भारत में बहुत कम है, नॉर्थन साइड में नहीं है, साउथर्न साइड में ही है ज़्यादातर। और यहाँ पे बता रखा there are fifty seven fertiliser units manufacturing nitrogenous, nitrogenous यानी कि जिसमें नाइट्रोजन होगी, जैसे यूरिया, डीएपी आपका, ठीक है। तो nitrogenous and complex nitrogenous fertilisers twenty nine for urea and nine for producing ammonium sulphate, ठीक है। ये ज़्यादातर कहाँ पे है, देखो बताता हूँ, स्टेट्स कौन सी है, गुजरात, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, पंजाब, केरला, ठीक है। ये यहाँ पे जो आपके फर्टिलाइजर्स बनाए जाते हैं। अब एक दो इंडस्ट्री और बच गई है, ज्यादा नहीं बचा, सीमेंट इंडस्ट्री। सीमेंट, आपकी सीमेंट कहाँ काम आती है, आपने घर बनवाया होगा या पड़ोस में बनवाया होगा किसी ने, सीमेंट जरूरत होती है, सीमेंट इंडस्ट्री में ये बनाई जाती है। और सीमेंट का काम तो पता ही है फिर आपको, घर बना रहे मतलब ईंटों को चिपकाने में काम आती है ये। और इसका जो रॉ मटेरियल है, इनमें फर्टिलाइजर्स तो केमिकल से बनते हैं, ठीक है। अब जो सीमेंट है उसमें लाइमस्टोन का इस्तेमाल किया जाता है, चूना पत्थर, ठीक है, लाइमस्टोन, लाइमस्टोन का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। चूना होता है सफेद सा चूना, जो घरों में मतलब पीओपी जिसको बोलते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये वही चूना है, ठीक है। कंफ्यूज मत हो जाना, मतलब यार वो क्या हो गया, ये क्या चीज है, फर्क फर्क बस इतना है, वो आपको ऐसे दे देते हैं, इसको जो है थोड़ा सा कुछ केमिकल वगैरह और डाल के इसमें थोड़े बहुत, ज़्यादातर इसका इस्तेमाल होता है थोड़ा बहुत, मतलब ये लगा नाइन्टी परसेंट ये और थोड़ा बहुत टेन परसेंट के अंदर कुछ और चीज़ें डाल के सीमेंट का निर्माण किया जाता है, ठीक है।
अब यहाँ पे ये चीज तो समझ में आ गई। और जो पहला सीमेंट प्लांट था वो चेन्नई में लगा था 1904 के अंदर, बहुत पहले लगा दिया था यार, 1904 में लगा दिया। कहाँ पे? चेन्नई में। चेन्नई में 1904 में पहला सीमेंट का प्लांट इंडिया का लोकेटेड हुआ था। There are 120 large plants and 332 mini plants in the country. अभी फिलहाल के टाइम पे 128 बड़े और 332 छोटे प्लांट सीमेंट के लगे हुए हैं 2005 के हिसाब से, अब ज्यादा हो गए हैं। चलो आगे चलते हैं। अगला है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। अब यार ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को और जानते हैं, इसके अंदर क्या है ऑटोमोबाइल। देखो आपको ये पता होगा व्हीकल्स जिसमें आप घूमते हो वही इंडस्ट्री है ये जो व्हीकल्स बनाती है, two wheeler, three wheeler, four wheeler, ten wheeler, twenty wheeler, जितने भी व्हीलर चाहिए हर टाइप के व्हीलर आपको ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में देखने को मिल जाते हैं। और बैंक कहाँ पहुंच गया मैं, तो यहाँ पे बता रखे हैं there are 15 manufacturers of passenger cars, जो कार होती हैं उसमें के लिए 15 मैन्युफैक्चरर होते हैं। उसके अलावा जो है यहाँ पे 9 of commercial vehicles, 14 of 2 and 3 wheelers. ये मतलब टाइप है, कंपनियां बोल सकते हो आप इस एक तरीके से कंपनियां हैं। जैसे सीमेंट है, सीमेंट भी बहुत अलग अलग कंपनियों के आते हैं, जेके की, बनानी, पता नहीं क्या क्या नाम है, तो वो अलग अलग टाइप की वैरायटीज की सीमेंट मिलती है, मतलब अलग अलग कंपनियां ना वो। तो वैसे ही यहाँ पे भी इस, क्या नाम था, ऑटोमोबाइल के अंदर भी बहुत सारी वैरायटीज देखने को मिल जाती हैं। भारत में लगभग 14 जो है कारों वाली ब्रांड है, उसके अलावा थोड़ी बहुत ये 14 जो है छोटी मोटी ब्रांड है टू व्हीलर की, लेकिन ज़्यादातर गाड़ियाँ तो फिर भी बाहर से आती है, पता नहीं क्या करते हैं ये लोग। अब जो है यहाँ पे सेंटर बता रखे हैं दिल्ली, मुंबई, गुड़गांव, चेन्नई, पुणे, लखनऊ, कोलकाता, हैदराबाद, इंदौर, जमशेदपुर, बैंगलोर, पूरे भारत में फैली हुई है इंडस्ट्रियाँ बहुत सारी है। अब चलो अगला चलता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी को लेके। आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जो चीज जो इस वीडियो को आप देख रहे हो, जिस चीज में देख रहे हो, वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर इंक्लूडेड है। फोन में देख रहे हो, लैपटॉप में देख रहे हो, किसी डिस्प्ले में देख रहे हो, वो सारे आईटी सेक्टर के अंदर आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर आते हैं बेसिकली। तो ये सारी चीजें इनके बारे में, मतलब ये कैसे बनती है, हम बनाना थोड़ी ना सिखाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे बताया जाता है कि यहाँ पे बहुत सारी ब्रांच है इंडिया के अंदर, और बेंगलोर जो है एक सिटी है, मतलब बेंगलोर एक शहर है जो मशहूर है आईटी के लिए, ठीक है। कौन सा शहर है? बेंगलोर, याद रख लेना।
और ये जो है इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल कहा जाता है इसको इंडिया की। क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल कहा जाता है बेंगलोर को इंडिया की। ठीक है, ज़्यादा कुछ बताने को है नहीं इसमें, नॉर्मल सी बात है। मोबाइल फोन्स, वायर्स, टेलीफोन, सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक जितने भी गैजेट्स आपको देखने को मिलते हैं वो सारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी सेक्टर के अंदर आते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में बनाए जाते हैं। बात आती है हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है इंडस्ट्रियल पोल्यूशन। जो इंडस्ट्रीज है, मजे तो बहुत ले लिए तुमने, अब इनके जो है जो इंडस्ट्रीज हैं वो फायदा दे रही हैं तो नुकसान तो करेंगी। अब उन्हीं से पोल्यूशन क्रिएट होता है और हम जानते हैं पोल्यूशन कितने तरीके का होता है। एक तो होता है एयर पोल्यूशन, एक होता है वाटर पोल्यूशन, है ना, जो पानी में फैलता है। तीसरा होता है साउंड पोल्यूशन, और और कौन सा होता है, और भी पोल्यूशन होते हैं। हाँ, एक होता है लैंड पोल्यूशन। साउंड वाले को आप नॉइज पोल्यूशन भी कहते हो, ठीक है, कुछ भी नाम रख लो, क्या फर्क पड़ता है, पोल्यूशन तो होता है। लेकिन अभी के लिए हम समझते हैं ये चार तरीके के पोल्यूशन इंडस्ट्रीज फैलाती हैं। एयर पोल्यूशन ज़्यादातर उनमें जहाँ पे फर्नेंस होती हैं, भट्टियाँ होती हैं, जैसे रबड़ की फैक्ट्रियाँ, रबड़ इंडस्ट्री हो गई, उसके अलावा जो है आपकी स्टील की इंडस्ट्री हो गई, और भी इंडस्ट्री जहाँ पे फर्नेंस भट्टियाँ होती है, ठीक है, वहाँ पे एयर पोल्यूशन ज़्यादा पाया जाता है। वाटर पोल्यूशन जहाँ पे डाइज, पेंट्स, ऐसी चीज़ों का मतलब केमिकल इंडस्ट्री ज़्यादातर पानी पर निर्भर करती है और पानी खराब कर देती है। एक स्टैट्स के हिसाब से बताऊं आपको, एक फैक्ट है कि लगभग लगभग अगर एक किलोग्राम कोई केमिकल, कोई फैक्ट्री केमिकल रिलीज करती है तो वो लगभग आठ लीटर पानी को बर्बाद कर देता है। एक लीटर उनका केमिकल आठ लीटर पानी को बिल्कुल बर्बाद कर देता है। और वहाँ की एक्वेटिक लाइफ, यानी कि जो पानी के अंदर जीव रह रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर पॉन्ड्स में रिलीज करते हैं पानी को, तो वो एक्वेटिक लाइफ को इम्पैक्ट करती है, मार देते हैं बहुत सारे जानवर, क्योंकि ये गर्म पानी सीधा उसी के अंदर छोड़ देते हैं पॉन्ड में। तो इनको जो है क्या करना चाहिए, इनको फिल्टर आउट करना चाहिए पानी को, प्योरीफाई सा करके, मतलब खराब ना हो, हानिकारक ना हो, एक्वेटिक लाइफ को इसका इम्पैक्ट ना भोगना पड़े, तो उसके हिसाब से पानी को ठंडा करके और थोड़े बहुत केमिकल्स जो हैं जो डेंजरस हैं उनको निकाल के ही पॉन्ड में छोड़ना चाहिए, जबकि ऐसे ही छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अब अगला आता है नॉइज पोल्यूशन। अब नॉइज, आवाज़, जनरेटर चलाते हो पट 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 बजती रहेगी वो, और आपको मतलब बिजली मिल रही है जिसको चाहिए, लेकिन आपको क्या, आपके पड़ोसी परेशान हो रहे हैं, अगर आपको बिजली यूज हो रही है तो आपको पड़ोसी को तो परेशानी आ रही है। तो इनके लिए जो है मतलब टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि इनको साइलेंसर आते हैं, इनके मतलब बिल्कुल चुपचाप बिल्कुल चलेंगे, पता ही नहीं लगेगा चल रहा है कि नहीं चल रहा, लेकिन कौन लगाए उनको, है ना। तो लेकिन ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, पो पी पो रोड के ऊपर चले जाओ तो बहुत सारी चीजें हैं जो नॉइज पोल्यूशन क्रिएट करती हैं। अगला आता है लैंड पोल्यूशन। लैंड पोल्यूशन क्या होता है, कुछ केमिकल्स हैं या फिर कुछ मतलब वेस्ट मटेरियल है वो ऐसे ही फेंक दिया जाता है नॉर्मल में, ग्लास का हो गया। अब देखो ग्लास के साथ क्या सीन होता है, जो मटेरियल है ग्लास, तो वो ना तो खराब होता ना गलता टूटता, उसको ऐसे फेंक दोगे वो जमीन की जो फर्टिलिटी है सोयल की उसको खराब कर देता है और धीरे धीरे जमीन खराब होने लगती है। वो सारे इन्हीं के रीजंस होते हैं। अब आते हैं अगला, अगले पॉइंट पे, थर्मल पोल्यूशन। थर्मल होता है टेम्परेचर के साथ में पोल्यूशन, ठीक है ना, मतलब कि जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं गर्मी के साथ में, जो मतलब न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं वो एक टाइप से थर्मल पावर प्लांट होते हैं। नहीं, कंफ्यूज कर दिया मैंने आपको लगता है ना। सिंपल भाषा में समझो आप कि थर्मल जहां पे कुछ पानी गर्म करके जनरेटर चलाए जाते हैं ना, जैसे कोयले से कोयले के प्लांट हो गए, ठीक है, उसके अलावा न्यूक्लियर के प्लांट हो गए, वो सारी चीज़ें जो गर्म करने पर पानी को तब बिजली बनती है, तो वो प्लांट्स भी खतरनाक है क्योंकि यार पानी गर्म हो रहा है, उसके साथ साथ उसमें से रेडिएशंस निकलती है। चलो रेडिएशन को एक टाइम के लिए साइड में रख भी दें तो बाकी यार गर्म पानी है वो एकदम से जब रिलीज होता है पॉन्ड्स में तो उसका भी बहुत इम्पैक्ट पड़ता है एक्वेटिक लाइफ पे, ठीक है। अब control of environmental degradation, control कैसे करें, मतलब एनवायरनमेंट यार बर्बाद तो हो कर ही रहे हम लोग मजे में, लेकिन कुछ हद तक हम उसको सुरक्षित कर सकते हैं। एक तो हमें क्या करना चाहिए, जो पानी है लैंड वाटर, जो अंडरग्राउंड वाटर बोल सकते हो, उसको यूज कम से कम करें, ठीक है। जहां पे पानी का एक लेवल होता है ना, यहाँ पे 20 फीट गहराई में पानी मिलेगा, कहीं पे 300 फीट गहराई पे मिलेगा, तो जहां पे पानी गहराई में है, ज्यादा गहराई में है, वहां पर फैक्ट्रियां सेटअप ना होने दें, और या फिर उनको जो है बाहर से पानी मंगाना पड़ेगा, वहां से पानी निकालने की परमिशन उनको ना दें, ठीक है। नहीं तो लैंड वाटर, अंडरग्राउंड वाटर जो है खराब हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो फिर क्या करोगे तुम। उसके अलावा जो है यहाँ पे रेन वाटर हार्वेस्टिंग दूसरा पॉइंट आता है। कुछ स्टेट्स ने कंपलसरी कर रखी है रेन वाटर हार्वेस्टिंग को। रेन वाटर बारिश का पानी, ठीक है, इसको हार्वेस्ट करते हैं लोग, बचाते हैं, इकट्ठा करते हैं और उसको फिर फैक्ट्रीज में जहां पे भी इस्तेमाल करना है वहां पे किया जाता है। उसके अलावा आते हैं treating hot water and effluent before releasing them in ponds. जो चीज मैंने बताई थी कि तालाबों में पानी छोड़ने से पहले उसको ठंडा करें, ठीक करें, तब भी सुरक्षित है। या फिर उसी पानी को जो पानी आपने फेंकने जा रहे हो पॉन्ड में, उसमें से जो भी वेस्ट मटेरियल है उसको निकाल लो, और उसके अलावा जो बाकी पानी बच गया, फिल्टर कर रहे हो तुम पानी को, तो जो पानी बचा है फिल्टर आउट होने के बाद, तो उसको भी दोबारा यूज करो। और जो आपने जो कचरा निकाला है उसमें से पोल्यूटेंट निकाले हैं, कहीं फेंकने के लिए, तो उनका हो सके तो दोबारा यूज करो। कहीं पे भी अगर यूज में आ रहे हैं तो उनको यूज कर लो ताकि पोल्यूशन कम से कम हो, ठीक है। तो ये चीज़ थी आपकी। तो चैप्टर आपका खत्म हो चुका है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन आंसर आपको मिल जाएंगे आपके इस प्लेलिस्ट में, डिस्क्रिप्शन में जिसका लिंक दे रखा है मैंने, तो समझ में आ गया होगा यार। अब कोई डाउट बचा हुआ है तो कमेंट करके मेरे से पूछ लेना। मैं कवर करने वाला हूं क्लास 8, 9, 10, 11 और ट्वेल्थ क्लास की सभी सब्जेक्ट्स की videos Hindi medium, English medium दोनों में होने वाली है। तो यार इंतजार किस चीज़ का कर रहे हो, इस तरफ में सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब कर लो, साथ में घंटी आएगी उसको दबा देना ताकि कोई भी अपडेट आपसे आपके सब्जेक्ट टॉपिक से रिलेटेड छूटने ना पाए।